Hello Everyone, Welcome Back to the Popcom Show आज हम बात करेंगे इस साल रिलीज हुई वन ओव दा बेस्ट मलियालम मूवी आवेशम और इस मूवी के लिए मैं स्टार्टिंग से ही काफी एक्साइटेड था जब ये थेटर्स में रिलीज हुई थी और इसके अरली रिव्यूज आने लगे थे हाला कि ये मूवी हिंदी में एविलेबल नहीं है पर कुछ मूवी होती है न जो अपने लेंगवेज बैरियर को पास करके एक स्ट्रोंग एंटर्टेन्मेंट ओडियंस के सामने प्रस्तूत करती है और एक बार तो मुझको यकीन नहीं होता कि ये वो ही पुस्पा वाला पुलिसमेन है और जब जब आप इसके करेक्टर रंगा को स्क्रीन पर देखोगे और मेरी मानो तो भाई इस एक्टर ने कॉमिक टाइमिंग के मामले में अक्षे कुमार को भी पार करती है और मैं मानी नहीं सकता कि ये मूवी किसी को ना पसंद आए और इस मूवी के फ़नी पार्ट की बात करू तो रंगा के आने के बाद हर सीनी फ़नी हो जाता है पर इस मूवी का मेरा फेवरेट सीन वो है जहांकि एक रंगा गैंग्स्टर है और वो सब को मारने के लिए उतावला रहता है पर वो किसी कान किसी को मार नहीं सकता तो जब उसके बंदे दुसरे लोगों को मारते हैं तो वो एक टीचर की तरह गाइड करता है कि भाई ऐसे मार ऐसे ये यहां ऐसे मार और वो इस टाइम पे कितना हिलेरियस मूविन्ट बन जाता है कि मैं तो हस हस के पागल हो गया था और इस मूवी का जो हूमर है वो काफी अनप्रिडिक्टेवल और काफी फणी है और इसके टेकनिकल एसपेक्ट्स की बात करू तो ये मूवी कहीं पर भी मात नहीं खाती पर आइम शोर की ऐसी मूवीज हम बोलीवूड में और एस वेल एस मलियालम इंडर्स्टी में हम काफी देख चुके हैं जहां पर हमें एक गैंग्स्टर की स्टोरी दिखाई जाती है और उसके कोमेडिक करेक्टर एक्सप्लोर होता है और लाश्ट में हो किसी लड़की के प्यार में पढ़ जाता है और उसकी सोफ्ट साइड बाहर आती है कहानी के मामले में ऐसा कुछ खास डिलीवर तो नहीं करती है पर फिर भी ऐसी मूवीज में देखना पसंद करूंगा और यह मूवी कितनी हाइप है इसका पता इसी से चलता है कि मेरे रिवियू से पहले कम से कम 2-3,000 रिवियू तो आही चुके होंगे तो गाइज अगर आपने यह रिवियू यहां तक देखा है तो प्लीज जाओ इस मूवी को एमेजोन प्राइम पर देखो और अगर आपने यह मूवी देख लिए तो प्लीज कमेंट डाउन और लाइक दिस वीडियो और अलसो सब्सक्राइब यार एक हजार सब्सक्राइबर तो कर नहीं है तो ऐसे ही रिवियूज को देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करो इसी के साथ मी दा पोपकॉम शो साइनिंग ओफ ओके टाडा